अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि कौन बनाने का सामान से लेकर तो प्रैक्टिस में कौन से पेपर पे करती हूँ, ये सारी चीज़ों के बारे में मैं डिटेल से आपको इस वीडियो में बताऊंगी। आप सब पूछ रहे थे कौन सा सामान कहाँ मिलेगा और कौन सी चीज़ को क्या कहते हैं। तो ये देखिए, ये ब्लैंक ए फोर साइज़ का डबल पेपर है। इसे मैं आ, तीन भाग में डिवाइड करती हूँ ताकि तीन हाथ मेहंदी के बन सके और तीन डिफरेंट टाइप्स की मेहंदी का आ, इस पे मैं प्रैक्टिस कर सकूँ। तो देखिए, और इसका डबल भी ऐसे करके आप जो मैंने ट्यूटोरियल्स दिए हैं उन्हें आप इस तरह से डबल पार्ट करके इसके ऊपर प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो देखिए, ये मैं बाद में आपको बताऊंगी मैं किस तरह से इस पर हाथ बनाती हूँ प्रैक्टिस के लिए। फ़िलहाल हम देखेंगे कि ये जो कोन है इसे कोन बनाने के बनाने के लिए हमें क्या क्या चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। तो सबसे पहले ये सेलोफेन है, इसे gift wrapping paper, transparent paper sheet भी कहते हैं। आप किसी भी जनरल स्टोर में या स्टेशनरी शॉप पर जाएंगे तो ये इजीली आपको मिल जाएगा। उसे बस कहना है कि आपको गिफ्ट रैपिंग पेपर चाहिए। तो ये देखिए, कई तरह के पेपर होते हैं और कई तरह की डिज़ाइन के। तो किसी भी डिज़ाइन का मिले, बस आपको ट्रांसपेरेंट पेपर लेना है। ये एक शीट पाँच रुपए की मिलती है, तो ये इतनी महंगी भी नहीं है। बाकी जब हम अगर यही शीट्स वगैरह हम अमेज़ोन से ख़रीदेंगे तो उसमें और जो शॉप पर से ली है जनरल स्टोर से, उसमें ज़मीन आसमान का फ़र्क होता है, क्योंकि चार्जेस लग जाते हैं। इस वजह से मैं आपको बता दूं, आप पूछ रहे थे कि ये शीट्स कहाँ मिलेंगी और प्राइस कितना होगा, तो एक शीट्स फाइव रुपये पर फाइव रुपीज़ की। तो हमको स्केल भी लगेगी, टेप लगेगा उसे क्लोज़ करने के लिए कोन को। तो ये देखिए, दो तरह के टेप है, ये एक इंच वाला और ये जो छोटा जो है ये आधी इंची टेप है। तो ये जो आधी इंची टेप है, इसके लिए हमें टेप डिस्पेंसर लगेगा। टेप डिस्पेंसर टेप को हम उसमें रख के टेप काट सकते हैं और उससे काम जल्दी बनता है। तो ये देखिए, ये टेप डिस्पेंसर है, ये भी ज़्यादा महंगा नहीं है, आपको पचास से सौ रुपये के बीच में ये भी मिल जाएगा। तो ये देखिए, आसानी से आप beginners हैं तो भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये बेसिक चीज़ है दोस्तों, ये सब आपके पास रहेगी तो आप आपका कैसा है, वक्त बचेगा। देखिए, अब बड़े टेप के लिए भी बड़ा टेप डिस्पेंसर रहता है, लेकिन उसकी हमको कोई ज़रूरत नहीं है। वो शॉप्स वाले या किराना दुकान आ, वाले वो यूज़ करते हैं, हमें सिर्फ इतना ही चाहिए। ये मैं आपको सिर्फ एग्जांपल के तौर पे बता रही हूँ। तो फिर उसके बाद हमको चाहिए आ, ये देखिए, ये ज़िप लॉक बैग है। ज़िप लॉक बैग कब लगेगी हमको, जब हम आठ या दस दिन के लिए मेहंदी cones प्रिपेयर करके रख रहे हैं फ्रीज़र में, डीप फ्रीज़र में। उससे क्या होता है, ये देखिए मैं आपको भूल गई थी, ये इसमें का टेप एक और है आधे इंची का, यही बड़ा वाला, ये भी दस रुपये एक टेप दस रुपये का, बड़ा वाला टेप बीस रुपये, इस तरह से मिल जाएंगे। ये मेहंदी के बेसिक जो चीज़ें हैं ना, white blank paper, cellophane paper, cello tape, tape dispenser, marker या स्केच पेन, स्केल, जिपलॉक और प्लास्टिक बैग, ये सब आपको कम से कम में मिल जाएगी और आपकी जो शुरुआत हो जाएगी मेहंदी सीखने की, तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो इस तरह से हमें ये सारी चीज़ें चाहिए। तो देखिए, आपको ज़रूरी नहीं कि इसी डिज़ाइन का सेलोफेन पेपर लेना है, आप किसी भी तरह का सेलोफेन पेपर लीजिए, बस ट्रांसपेरेंट लीजिए ताकि हमें समझ में आए कि हमने कितना पेस्ट भरा कितना नहीं। तो ये सिर्फ मैं आपको रोल करके इस तरह से बता दे रही हूँ। आई बटन में मैंने इसका लिंक दिया है कि मेहंदी कोन को रोल कैसे करें, वॉइस वाली वीडियो भी है और बगैर वॉइस वाली वीडियो भी दोस्तों, तो ज़रूर देखिएगा। अब देखिए आते पेपर पर पता, ये ए फोर साइज़ का जो पेपर है डबल साइज़ है, मतलब दो पार्ट करेंगे तो ए फोर का दो पेपर बनेगा। ये भी आपको आसानी से स्टेशनरी शॉप पे मिल जाएगा। एक बंच आता है पचास या सौ पेज का, जो जेरोक्स वाले यूज़ करते हैं। तो आप अगर उनको ऐसा बोलोगे कि हाँ जो जेरोक्स वाले यूज़ करते हैं उस वो पैकेट दीजिए ए फोर साइज़ के पेपर का मेहंदी प्रैक्टिस के लिए, तो वो आपको ज़्यादा सस्ता पड़ेगा। बंच पूरा एक ज़्यादा सस्ता पड़ेगा आपको, एक एक पेज लेंगे तो वो आपको बहुत महंगा जाएगा। तो प्रैक्टिस कर रहे हो और सीरियसली आपको सब सीखना है तो आपके पास एक ब्लैंक पेपर का बंच होना इसलिए ज़रूरी है कि हम हर तरह की डिज़ाइन बनाने के लिए, और रोज़ एक नया पेज लगेगा तो हम घड़ी घड़ी शॉप पर तो नहीं जाएंगे, इसलिए आप एक पेपर का पे, पेपर का पैकेट ही ला के रखिए। तो देखिए ये तीन पार्ट कर दिए मैंने। अब इसमें हम तीन तरह के अलग-अलग डिज़ाइन के हाथ बना लेंगे। तो ये पेपर इस तरह से आपके पेपर की भी बचत होगी, ज़्यादा वेस्ट भी नहीं जाएगा पेपर, और आप अच्छे से प्रैक्टिस अलग-अलग पेपर पर कर पाएंगे। तो ये मैं फिर से आपको बता दूं कि ए फोर का डबल पेपर है। जो बड़ा वाला साइज़ था वो मुझे मिला है शॉप पे। तो जितना बड़ा पेपर मिलेगा उतना हम आ, हमारे लिए यूज़फुल तो होगा ही, साथ में कि देखिए ये डबल के पेपर में ये तीन तरह के हाथ इस तरह से बन जाते हैं, जो मैं प्रैक्टिस खुद भी घर पर जो करती हूँ उसलिए इस तरह से मैं तैयार कर लेती हूँ। तो जो भी मैंने आपको ट्यूटोरियल्स बताए आप भी उस तरह से प्रैक्टिस कर सकते। तो ये देखिए ए फोर का अगर पेपर है तो आपका हाफ हाथ ही ड्रॉ होगा, लेकिन अगर आप शॉप वाले को उस तरह से बोलेंगे या फिर आप तो आप सेलो टेप लगाकर डबल पेज करके फुल हैंड मेहंदी डिज़ाइन की प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो इस तरह से हमारे पेज प्रैक्टिस के लिए रेडी हो गए। तो उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आएगी दोस्तों। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइए। ये देखिए ये हमारे पेज तैयार हो गए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में।